53 नंबर आप श्लोक में देखिए, अब मांस वर्ग स्टार्ट हुआ है, तो मांस वर्ग के लिए बोलते हैं जलेशिया, आनूप, मृगा आदि। तो आप पेज के टॉप पर लिख लीजिए, सुश्रुत ने मांस वर्ग बोले हैं छह। ये बोलेंगे जलेशिया, आनूप, गाम्य, क्रव्य, भुज, एक शफ, जांगल, प्रधान चेती, इस तरीके से बोला है। तो जो ये छह हैं मांस वर्ग बोले हैं, तो सुश्रुत आचार्य ने छह मांस वर्ग बोले हैं। और फिर मांस वर्ग के आगे दो एरो कर दीजिए, जांगल और आनूप। अब इसके दो डिवाइड करेंगे कि ये मांस वर्ग भी जो छह दो प्रकार के होते हैं, तो जांगल या फिर आनूप। जांगल हमारे आठ होते हैं और आनूप होते हैं पांच। तो आपने पेज के टॉप पर ही लिख दी ये चीज। सुश्रुत आचार्य ने मांस वर्ग बोले हैं छह और प्रकार मांस वर्ग के दो बोले हैं कि जांगल होते हैं और आनूप होते हैं। जांगल आठ, आनूप पांच। वहीं लिख दीजिए आचार्य चरक ने मांस योनियां बोली हैं आठ। आचार्य चरक ने मांस योनियां बोली हैं आठ। फिर सेकंड लाइन में देखिए सुश्रुत आचार्य ने 53 में क्या बोला है, पुनः द्विविधा। ये जो हमारे मांस वर्ग हैं दो प्रकार के और हैं, जांगल और आनूप। तत्र जांगलो वर्गो अष्टविधा को हाईलाइट कर लीजिए। जांगल है वो आठ प्रकार का, कौन सा? जांगाला, विष्करा, प्रदुत, गुहाशह, प्रसह, प्रण, मृगा और बलेशिया एक वर्ड यहाँ से गायब है वो, और ग्राम्यश्चेती। तो जांगला विष्कर प्रधानतमा, यानी अब इनमें क्या है कि जो जांगल ये आठ वर्ग बता दिए, इनमें से भी जो हमारे जंगाल पहला वर्ड है और विष्किर है, ये पहले दो इनको प्रधानतम बताया है इन पूरे आठ वर्गों में, ठीक है। नेक्स्ट आप आ जाइए जो है वो 75 नंबर श्लोक है हमारा। 75 में लास्ट वर्ड देखिए, विशेषात शोषिणे हिता, ये लिखा है ना विशेषात शोषिणे हिता। 75 नंबर जो श्लोक है, दो सौ उनचास, टू फोर नाइन पेज नंबर पे। लास्ट वर्ड देखिए दो, विशेषा शोषिणे हिता। यहीं से आप एरो लेके लिख दीजिए साइड में, प्रसह मास के लिए बोला गया है। जो प्रसह है मतलब जो बलपूर्वक छीन के खाते हैं किसी से आहार, उनके मांस के लिए बोला गया है कि उनका मांस शोषिणे हिता, यानी टीबी का जो पेशेंट है राजक्षमा, उनके लिए विशेष प्रकार से हितकारी होता है प्रसह मांस। <clears throat> फिर आ जाइए आप नेक्स्ट पेज पे 89 नंबर श्लोक में। 89 की फर्स्ट लाइन देखिए, श्वास कास प्रतिशाय विषम ज्वर नाशनम श्रम अत्य अग्निहितम गव्यम को बॉक्स में बंद कर लीजिए। जो गाय का मांस है उसके लिए बोला गया है श्वास कास प्रतिशाय विषम ज्वर का नाशक होता है और श्रम और अत्यग्नि में दिया जाता है। फिर इसके नीचे देखिए 93 नंबर श्लोक में बोला है अनूप वर्गस्तु पंचविधम को हाईलाइट कर लीजिए। इतना ही याद रखना है, अनूप वर्ग पांच हैं, जांगल हमारे आठ थे। नाम याद रख सकते हैं तो अलग बात है, लेकिन अभी आपको सिर्फ इतना ही याद करना है कि अनूप पांच हैं, वो कौन से? कुल, चरा, पलवा, कोशस्था, पादिन और मत्स्यश्चेत।
<clears throat> फिर आप आ जाइए जो हमारा पेज नंबर है टू फाइव फोर, दो सौ चौवन पेज नंबर पे। एक सौ सत्ताईस और अट्ठाईस नंबर जो श्लोक है उसकी हिंदी में देखिए, शुष्क मांस को बोला है अरुचिजनक और प्रतिश्याय कारक को हाईलाइट कर लीजिए। प्रतिश्याय को करने वाला होता है शुष्क मांस। नेक्स्ट हमारा एक सौ उनतीस नंबर श्लोक आप देखिए, स्त्री चतुष्पादशु यानी चतुष्पाद जो होते हैं उनमें स्त्रियों का मांस, पुम मांसो विहंगेशु, ये इंपॉर्टेंट है आचार्य सुश्रुत के अकॉर्डिंग, यानी चतुष्पाद जो है चार पैरों वाले जो हैं उनमें स्त्री का मांस, जो विहंग होते हैं यानी पक्षी हैं जो बर्ड्स, उनमें पुरुषों मतलब जो पुरुष जाति के उनका मांस, महाशरीर शीरेशु अल्प शरीरा यानी जिनका जो बड़े शरीर वाले हैं उनमें जो छोटे प्राणी हैं उनका, जैसे जो हमारे हाथी हैं या गायें आदि होते हैं बड़े शरीर वाले ना, लेकिन उनमें जो छोटे प्राणी हैं उनका, अल्प शरीरेशु महाशरीरा जो अल्प शरीर वाले हैं उनमें बड़े प्राणियों का मांस, प्रधानतमा प्रधानतम यानी ज्यादा प्रधान बोला गया, यानी जो हमारे चतुष्पाद है जिनके चार पैर होते हैं उनमें से स्त्री जाति की जो होती है उनका मांस प्रधान है। अगर हम पक्षियों की बात करें तो उसमें पुरुष जाति का मांस प्रधान है। महाशरीर जो जो बड़े शरीर के होते हैं नॉर्मली उनमें छोटे शरीर वालों का मांस अच्छा होता है। जो छोटे शरीर वाले हैं लेकिन उनमें कोई बड़ा हो तो उसका मांस प्रधान बोला गया है। एवं एक जातिया नाम महाशरीरभ्य कृश शिरा प्रधानतम, यानी इस प्रकार एक जाति के बड़े शरीर वाले प्राणियों की अपेक्षा कृश शरीर वालों का प्राण मांस ज्यादा श्रेष्ठ बोला गया है। चाहे तो आप इसको हिंदी से पढ़िए जो एक सौ उनतीस की हिंदी है हिंदी से, और अगर आपको श्लोक से भी समझ आता है तो वहां से भी आप समझ सकते हैं। एक सौ तीस नंबर जो श्लोक है उसकी हिंदी में फर्स्ट लाइन में लास्ट में देखिए, रक्त से वीर्य तक धातुओं की उत्तरोत्तर जो है वो भारी होती है, यानी रस से जो मांस ज्यादा भारी है, मांस से मेद, मेद से अस्थि, फिर मज्जा, फिर शुक्र सबसे गुरु होती है। शक्ति यानी जो टांगे होती है उनसे स्कंद, स्कंद से हृदय भाग और उससे सिर, पाद, हस्त, कटी, पीठ, चर्म, कालेयक यानी वृक्क को बोला गया है, यकृत और आंत्र, ये सभी उत्तरोत्तर एक दूसरे से भारी होते हैं। फिर एक सौ बत्तीस और तैतीस नंबर जो श्लोक है इसकी हिंदी पढ़ेंगे हम। प्राय सर्व प्रकार के प्राणियों के देह में मध्य भाग भारी होता है, सभी प्राणियों की देह है उनमें जो मिडल पोर्शन है वो सबसे भारी है। पुरुषों का पूर्व भाग और स्त्रियों का अधो भाग, जो पुरुष हैं उनका पूर्व भाग यानी वक्ष प्रदेश पुरुषों का और स्त्रियों का अधो भाग जो है वो भारी बताया गया है।
नेक्स्ट 138 नंबर जो श्लोक है इंपॉर्टेंट है, यानी ये मांस परीक्षा विषयक जो है वो की गुरुता लघुता का निर्धारण करने के नौ भाव होते हैं। कौन से? चरह, शरीर अवयव, स्वभावो, धात्व क्रिया, लिंग प्रमाणम संस्कारो, मात्रा च अस्मिन परीक्षित। यानी जैसे कि अगर आप बात करें चर मतलब जो प्राणी ज्यादा चलता है, कैसे डिसाइड करेंगे कि आप कौन सा मांस गुरु है कौन सा लघु है? तो जो ज्यादा मूवमेंट कर रहा है यानी एक्सरसाइज अच्छी हो रही है उसकी, तो उसका मांस हल्का होगा, जो बैठा रहता है उसका मांस ज्यादा गुरु होगा। तो ये मांस की लघुता और जो गुरुता को डिसाइड कर रहे हैं ना चलना। फिर शरीर अवयवों की बात करें तो हमने बोला कि शक्ति है उससे ज्यादा ये भारी होता है, उससे ज्यादा वो, उसकी स्वभाव, स्वभाव से कुछ चीजें भारी होती हैं। फिर धातुओं की बात करें कि कौन सी धातु, जैसे रस से ज्यादा रक्त, मतलब रक्त से ज्यादा मांस है भारी, तो इस धातु के हिसाब से। क्रिया, इसी तरह क्रिया के हिसाब से कि क्रिया कर रहा है या बिल्कुल बैठा ही है, लिंग के हिसाब से, फिर प्रमाण के हिसाब से, फिर संस्कार और फिर मात्रा के हिसाब से। तो ये नौ परीक्षक भाव हैं जो मांस की लघुता या फिर गुरुता को डिसाइड करने वाले होते हैं।